नमस्कार, आज हम हिंदी भाषा की सातवीं कक्षा की पाठ्य पुस्तक अभ्यास सागर के पाठ सत्रह काकी के व्याकरण से संबंधित प्रश्न करेंगे। यह पाठ तत्सम, तद्भव, देशज और आगत शब्द पर आधारित है। तो आइए इस पाठ का अध्ययन शुरू करते हैं। अगर वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। इन शब्दों को करने से पहले, इस पाठ को करने से पहले हम इन सभी शब्दों के बारे में, यानी तत्सम, तद्भव, देशज और आगत के बारे में पढ़ लेते हैं। तो आइए देखते हैं इनकी परिभाषा। जो शब्द संस्कृत भाषा से हिंदी में बिना किसी परिवर्तन के ले लिए गए हैं, वे तत्सम शब्द कहलाते हैं, जैसे अग्नि, रात्रि, क्षेत्र। ठीक है, दोबारा देखिए, जो शब्द संस्कृत भाषा से हिंदी में, जो संस्कृत भाषा से हिंदी में बिना किसी हेर फेर के या परिवर्तन के ले लिए गए हैं, वे तत्सम शब्द कहलाते हैं, जैसे अग्नि, रात्रि, क्षेत्र। अब आगे है, जो शब्द रूप बदलने के बाद, अब जिनका परिवर्तन हो गया, रूप बदल गया है, उसमें थोड़ा बहुत बदलाव आ गया है, हेर फेर हो गया है, के बाद संस्कृत से हिंदी में आए हैं। दोबारा देखिए, जो शब्द रूप बदलने के बाद संस्कृत से हिंदी में आए हैं, वे तद्भव शब्द कहलाते हैं। इसमें क्या था कि जो शब्द संस्कृत भाषा से हिंदी में बिना किसी परिवर्तन के लिए गए हैं, वे तत्सम कहलाते हैं। तत्सम यानी उसके समान, यानी संस्कृत के समान। ठीक है, और जो शब्द रूप बदलने के बाद संस्कृत से हिंदी में आए हैं, वे तद्भव शब्द कहलाते हैं, जैसे अग्नि। ये अग्नि दिया गया है संस्कृत भाषा का शब्द और यानी तत्सम शब्द, और उसका तद्भव यानी रूप बदल के क्या हो गया, आग। अग्नि से आग। उसी प्रकार रात्रि से रात, क्षेत्र से खेत। तो ये अग्नि, रात्रि और क्षेत्र क्या है, तत्सम शब्द। और आग, रात और खेत क्या है, तद्भव शब्द। ठीक है, अब आगे देखिए, जो शब्द क्षेत्रीय प्रभाव के कारण परिस्थिति व आवश्यकता अनुसार बनकर प्रचलित हो गए हैं, वे देशज शब्द कहलाते हैं, जैसे पगड़ी, गाड़ी, थैला। कहने का अर्थ ये है कि देशज शब्द वे शब्द वे कहलाते हैं जिनका स्रोत संस्कृत नहीं है तथा जो भारत की जनजातियों, भारत की जो जनजातियां हैं या जो ग्राम्य क्षेत्र हैं वहाँ की जो बोलियों से लिए गए हैं। ठीक है, उनका संबंध संस्कृत के अतिरिक्त अन्य भाषा परिवारों से हो सकता है। उदाहरण जैसे पगड़ी, लोटा, टांग, खिड़की आदि। ठीक है? और अगला देखिए विदेशी जातियों के संपर्क से उनकी भाषा के बहुत से शब्द हिंदी में प्रयुक्त होने लगे हैं। ऐसे शब्द आगत शब्द कहलाते हैं, जैसे तोप, पेंसिल, स्कूल। ठीक है? तो आगत शब्द कौन से होते हैं? यानी कि अंग्रेजी, अरबी, फारसी, चीनी, पुर्तगाली, फ्रांसीसी आदि भाषाओं के जो शब्द हिंदी में प्रचलित हो गए हैं, वे उन्हें या तो हम आगत शब्द कहते हैं या विदेशी शब्द कहलाते हैं। ठीक है, जैसे ये तोप, पेंसिल, स्कूल, ये सभी विदेशी जातियों के शब्द हैं। ठीक है, चलिए अब इसी के आधार पर प्रश्न शुरू करते हैं। हमने ये परिभाषाएं देख ली, अब प्रश्न करते हैं। काकी के अग्नि संस्कार में भी वह जा न सका। उस दिन श्यामू को चिंता के मारे बड़ी रात तक नींद नहीं आई। श्यामू और भोला अंधेरी कोठरी में बैठे हुए पतंग में रस्सी बांध रहे थे। उसने एक स्टूल सरका कर रखा। ऊपर दिए गए वाक्यों में मोटे काले अक्षर, ये जितने भी मोटे काले अक्षर हैं, मोटे काले अक्षर वाले शब्द अलग अलग प्रकार यानी चार प्रकार के शब्द हैं। उत्पत्ति या स्रोत के आधार पर इन शब्दों को चार श्रेणियों में बांटा जा सकता है। तो आइए देखते हैं कौन कौन सी श्रेणियों में बांटा जा सकता है। जैसे अग्नि, अग्नि क्या है? तत्सम शब्द, संस्कृत भाषा का शब्द। रात दिन, तद्भव शब्द, संस्कृत भाषा के शब्दों का बदला हुआ रूप। तत्सम क्या होते हैं? उसके समान, यानी कि संस्कृत के समान। और तद्भव क्या होते हैं? जो संस्कृत भाषा के शब्द हैं उनका बदला हुआ रूप। जैसे रात्रि से हो गया रात, रात्रि संस्कृत भाषा का तत्सम शब्द है, रात्रि से हो गया रात, निद्रा से हो गया नींद। ठीक है, अब अगला शब्द देखिए, कोठरी, देशज शब्द, लोक भाषा या जनसाधारण की बोलचाल की भाषा का शब्द। जो लोक भाषा या जनसाधारण की बोलचाल की भाषा का शब्द हो उसे क्या कहेंगे हम? देशज शब्द। और स्टूल आगत शब्द, अन्य भाषा का शब्द। ठीक है, अब अगला प्रश्न है, नीचे दिए गए शब्द समूहों में से तत्सम शब्द पर घेरा लगाइए। अब ये सीख, आश्रय, आसरा, इन तीनों में से तत्सम शब्द कौन सा है? आश्रय। दस, कर्म, काम, इन तीनों में से कर्म क्या है? संस्कृत संस्कृत भाषा का शब्द यानी कि तत्सम शब्द। पैर, सत्य, सच, सत्य क्या है? तत्सम शब्द। हस्त, फूल, लोटा, हस्त क्या है? तत्सम शब्द। दूध, पानी और पत्र में से पत्र क्या है? तत्सम शब्द। ठीक है। नीचे दिए गए शब्द समूहों में से तद्भव शब्द पर घेरा लगाइए। अब हमें तद्भव शब्दों पर घेरा लगाना है। हाथी, हस्ती, चरण, इन तीनों में से तत्सम तद्भव शब्द कौन सा है? हाथी। ठीक है, हस्ती से हाथी। गृह, मिट्टी, दुग्ध, इन तीनों में से तद्भव शब्द कौन सा है? मिट्टी। ये दोनों तत्सम शब्द हैं। ठीक है, ये दोनों तत्सम हैं। गृह से घर, दुग्ध से दूध, और मिट्टी क्या है? तद्भव शब्द। जीभ, लोटा और कर्ण, इनमें से जीभ क्या है? तद्भव शब्द। सच, बटन, खटिया, इन तीनों में से सच क्या है? तद्भव शब्द। गमछा, मेज, सपना, इन तीनों में से सपना क्या है? तद्भव शब्द। अगला प्रश्न, नीचे दिए गए शब्द समूहों में से देशज शब्द पर घेरा लगाइए। अब हमें देशज शब्द पर घेरा लगाना है। जनसाधारण या आम आम जनता या लोक भाषा की जो भी शब्द हैं, ठीक है। भोंपू, चिराग, पत्ता, इन तीनों में से भोंपू क्या है? देशज शब्द। घी, थैला और पौधा, इन तीनों में से थैला क्या है? देशज शब्द। पगड़ी, आंसू, तौलिया, इन तीनों में से पगड़ी एक देशज शब्द है। डिबिया, बेगम, गणना, इनमें से डिबिया एक देशज शब्द है। तेज, गाड़ी, कर्ण, इन तीनों में से गाड़ी क्या है? देशज शब्द। अब अगला शब्द है दिए गए शब्द समूहों में से अगला प्रश्न, दिए गए शब्द समूहों में से आगत शब्द पर घेरा लगाइए। अब हमें आगत शब्द पर घेरा लगाना है। डॉक्टर, संख्या, स्वामी, इन तीनों में से डॉक्टर क्या है? आगत शब्द, विदेशी जातियों का या अन्य जातियों का शब्द है ये, ठीक है। सूखा, कॉलेज, माता, इन तीनों में से कॉलेज क्या है? आगत शब्द। मुख, हंसी, मशीन, इन तीनों में से मशीन क्या है? आगत शब्द। खत, सौभाग्य, साग, खत क्या है? आगत शब्द। स्वपन, लेटर बॉक्स, बूढ़ा। इन तीनों में से लेटर बॉक्स क्या है? आगत शब्द। अगला प्रश्न है, नीचे दिए गए तत्सम शब्दों के तद्भव रूप छांट कर लिखिए। ये तत्सम शब्द हैं, हमें इनका तद्भव रूप लिखना है, ठीक है। पादप, पादप का तद्भव क्या होगा? पौधा। दंत से दांत, दंत का तद्भव है दांत। गृह का घर। सत्य का सच। सप्त यानी सात, सप्त तत्सम और सात क्या है? तद्भव। भ्रातृ, भ्रातृ का भाई, ठीक है। अगला प्रश्न, नीचे दिए गए तद्भव शब्दों के तत्सम रूप छांट कर लिखिए। अब ये तद्भव दिए हुए हैं, हमें उनके तत्सम रूप लिखने हैं। मोर, मयूर, मोर क्या है? तद्भव, और ये क्या है? तत्सम। मयूर क्या है? तत्सम। ऊंट, उष्ट्र, ठीक है। खेत, क्षेत्र। मिट्टी, मृत्तिका। सपना, स्वपन। मक्खी, मक्षिका। मक्खी को संस्कृत भाषा में मक्षिका कहा जाता है, यानी कि मक्षिका क्या है उसका तत्सम रूप और मक्खी क्या है? तद्भव रूप, ठीक है। अब अगला प्रश्न देखते हैं। नीचे दिए गए चित्रों के सामने उनके नाम का तत्सम एवं तद्भव रूप छांटकर लिखिए। अब ये चित्र दिए गए हैं, ये देखिए चित्र है सात का, तो इसका तत्सम क्या होगा? सप्त, और तद्भव क्या होगा? सात। ये ऊंट का चित्र है, तो इसका तत्सम क्या होगा? उष्ट्र, और तद्भव क्या होगा? ऊंट। हाथी का चित्र है, हाथी का तत्सम है हस्ती और तद्भव रूप है हाथी। किसान, किसान का तत्सम है कृषक और तद्भव रूप है किसान। कुआं, कुआं का तत्सम रूप है कूप और तद्भव है कुआं। आम का तत्सम रूप है आम्र और तद्भव रूप है आम। नीचे कुछ शब्द दिए गए हैं, इन शब्दों को दी गई श्रेणियों में लिखिए। अब ये जो शब्द दिए गए हैं हमें इन श्रेणियों में लिखना है। जैसे तत्सम शब्द कौन-कौन से हैं? तृण हो गया, तृण, स्वर्ण, दधि और रात्रि, उच्च, ये सभी क्या हैं? तत्सम शब्द।
फिर आगे हम तद्भव लिखेंगे। तद्भव जैसे तृण से ही तिनका, ये दिया गया है यहाँ पे तिनका, ये रहा। स्वर्ण से सोना, ये तद्भव रूप है। दधि से दही, ये यहाँ दिया गया है। रात्रि से रात, रात्रि से रात। उच्च से ऊंचा, तो ये सभी क्या हैं? तद्भव रूप। और ये क्या थे? तत्सम। अब देशज शब्द लिखने हैं। देशज शब्द जैसे गमछा, खिचड़ी, रपटना, चिमटा, हुक्का, ये सभी क्या हैं? देशज शब्द। अब हमें आगत शब्द लिखने हैं, जैसे पेंसिल, ठीक है, उम्र, रेडियो, बस, कर्ज, ठीक है, ये कौन से हैं? आगत शब्द। अगला प्रश्न, नीचे दिए गए शब्दों को उनके समान अर्थ वाले शब्दों से मिलाइए। हमें समान अर्थ वाले शब्द से मिलाना है कि भूमि को क्या कहते हैं? जमीन। भूमि को जमीन से मिलाएंगे। शयन, सोना। शयन का अर्थ होता है सोना। विघ्न, बाधा। विघ्न, बाधा। रहस्य, राज। रहस्य, राज। मुखबीर जासूस को कहते हैं। किसे कहते हैं? जासूस को। मुखबीर जासूस। प्रफुल्ल खुश। प्रफुल्ल खुश, ठीक है। अब अगला प्रश्न है, नीचे दिए गए वाक्यों को ध्यान से पढ़िए और इनमें प्रयुक्त क्रिया विशेषणों का नाम लिखिए। क्रिया विशेषण का हमें नाम लिखना है। पहले हमें वाक्य पढ़ना है और फिर बताना है कि क्रिया विशेषण कौन सा क्रिया विशेषण है, मतलब क्रिया विशेषण का भेद बताना है हमें। वह वहां से भाग गया। कहाँ से? कहाँ। अब कहाँ प्रश्न आ गया ना, कहाँ से भाग गया? वहां से, यानी कि स्थान की बात हो रही है, तो स्थानवाचक क्रिया विशेषण। अगला है, उसने ऊपर एक पतंग उड़ती देखी। कहाँ देखी? ऊपर, यानी कि यहाँ पे भी स्थानवाचक क्रिया विशेषण की बात हो रही है। उसका रुदन तो धीरे धीरे शांत हो गया। कैसे? कैसे शांत हो गया? धीरे धीरे, यानी कि किस ढंग से शांत हुआ, किस तरीके से, यानी रीतिवाचक क्रिया विशेषण। पतंग अभी मंगा दो। कब मंगा दो? अभी। कब या कब प्रश्न उठ रहा है, यानी कि समय की बात हो रही है, तो क्या आएगा? समय या कालवाचक क्रिया विशेषण।
उस दिन बड़े सवेरे श्यामू की नींद खुली। एक तो उस दिन, किस दिन? उस दिन बड़े सवेरे, यानी कब कब श्यामू की नींद खुली? बड़े सवेरे, यानी कि समय की बात हो रही है तो यहाँ पे भी क्या होगा? समय या कालवाचक क्रिया विशेषण। इधर उधर देखकर उसके पास एक स्टूल रखा। कहाँ देखकर? इधर उधर, यानी कि स्थान की बात हो रही है तो क्या होगा? स्थानवाचक क्रिया विशेषण। तो बच्चों, ये थे पाठ सत्रह काकी के अभ्यास सागर पुस्तक के व्याकरण से संबंधित प्रश्न। आशा करती हूँ आपको सभी प्रश्न अच्छे से समझ में आ गए होंगे। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।